विशे समझ को मजबूत बनाने तथा विज्ञान और तक्नीकी के विश्यों में रूची बढ़ाने के लिए श्रीदेवी महिला पॉले टेक्निक हनुमानगड के इस वीडियो चैनल में आज प्रस्तूत है दस्वे विज्ञान के लिए एक बहुत रूचिकर और महतपून वीडियो कारिय शक्ती और उरजाओं पर वर्क पावर एंड एनरजी तो शुरू करते हैं आज की वीडियो हमारे विज्ञान विशे की एक शाखा है भोतिकी और भोतिकी में एक विशे है जिसे हम कहते है यांत्रिकी और आज का हमारा वीडियो यांत्रिकी के एक बहुत महतपून विशे कारिय से शुरू करते हैं अगर मैं किसी दिवार को बलपूरवक दकेलने की कोशिश करूँ और दिवार में कोई विस्तापन ना हो विज्ञान की भाषा के अनुरूप बल दुआरा कोई कारिय नहीं होगा एक कारिय बल की स्थिती में तब सामने आएगा जब कोई ऐसा विस्तापन भी हो जो बल की दिशा के अनुदिश हो विज्ञान की भाषा में हम कारिय को परिभाशित करते हैं बल और बल की दिशा में उत्पन विस्तापन के गुनन फल को कारिय कहते हैं तो ध्यान रहे, यहां दो चीजे हैं, एक है बल और दूसरा है ऐसा विस्तापन जो बल की दिशा में कोई घटक रखता हो, एक उधारन से चीज समझते हैं, एक वस्तू पे F न्यूटन का बल लग रहा है, और अब हम इसे बल के द्वारा विस्तापित करते हैं, और कुल विस न्यूटन एकाई में नापते हैं, और विस्तापन को MKS एकाई में मीटर में नापते हैं, तो न्यूटन और मीटर के इस गुणा को कारिय की एकाई के रूप में जूल में नापते हैं, अगर हम MKS की बज़ाए पुरानी CGS मापन पद्दत्ती में काम करें, तो बल की हैं और विस्तापन को सेंटी मीटर में नापते हैं, और कारिय जो बल और विस्तापन का गुणा है, वो डायन और सेंटी मीटर के गुणे के तोर पे आर्ग हो जाएगा, हमने देखा कि कारिय को MKS एकाई में जूल में और CGS एकाई में आर्ग में नापते हैं, MKS एकाई, और दोनों में जो अंतर है वो 10 की घात 7 ये बात हम सिद्ध भी कर सकते हैं क्योंकि 1 newton है वो 10 की घात 5 डायन के बराबर है और 1 meter 10 की घात 2 या 100 cm के बराबर है तो जब आप डायन और cm का गुणा करेंगे तो वो अर्ग आ जाएगा और जो संख्या है वो 10 की गात 7 हो जाएगी और 10 की गात 7 अरग है वो 1 न्यूटन और 1 मीटर का गुना एक जूल कारिय होगा हम बहुत सरल एक जूल की परिभाषा भी बना सकते हैं और वो है कि अगर हम 1 न्यूटन के बल से बल की दिशा में वस्तू का 1 मीटर विस्तापन करें तो इस तरह से किया गया कारिय एक जूल होगा अब एक और स्थिती हो सकती है कि हमारे द्वारा लगाया गया बल की दिशा जो हमने नीले तीर से प्रदर्शित की है और वस्तू का विस्तापन जिसे हम लाल तीर से प्रदर्शित कर रहे हैं दोनों के बीच में कोई कोणी ये अंतराल है। ऐसी स्थिति में कारिये का मान इस बल के साथ उस विस्तापन को गुना करने से आएगा जो बल की दिशा में है। अब अगर विस्तापन S है और बल के साथ ठीटा कोन बना रहा है तो मुझे इस विस्तापन S का वो गटक निकालना है जो बल की दिशा में है। अगर विस्तापन S का वो गटक है तो बल की दिशा में है जो बल की दिशा में है जो गटक से गुना कर दूँगा और इस तरह से जो नया मेरा F S को गटक रूप आएगा वो इस स्थिती में किया गया कारिये होगा। बल और विस्तापन दोनों बोतिकी की भाषा में सदिश राशियां हैं और इन्हें व्यक्त करते समय दिशा बोध होना जरूरी है। तीन ऐसी रुचिकर स्थितियां हैं जिसमें बल और विस्तापन के मद्द कोन कारिये निर्धारन को प्रभावित करता है। एक पहली इस्तिती लेते हैं जिसमें बल की दिशा और विस्तापन की दिशा एक समान है। एसी इस्तिती में कारिये किसी बल द्वारा विस्तापन के साथ अधिक्तम मान रखेगा। क्योंकि इस इस्तिती में बल और विस्तापन के बीच में कोन कितना है। जीरो डिग्री और हमें पता है तिलकोन मिती में कोस जीरो डिग्री का मान कितना होता है। अधिक्तम एक तो ऐसे स्थिति में कारी है बल, विस्तापन और दोनों के बीच में एकी दिशा होने के कारण cost zero degree का एक मान होने के कारण अधिक्तम पूरा-पूरा बल और विस्तापन का बुननफल हो गया पुराने उधारन को फिर दोहरा लेते हैं इस वस्तू पर ये जो नीला तीर है वो बल की दिशा बता रहा है और इसी वस्तू को मैं बल की दिशा में लाल तीर से इंकित विस्तापन करता हूँ तो बल और विस्तापन के बीच में कौन शुन्य है और शुन्य का कोस जीरो डिगरी कमान एक होने के कारण जो कारिय है वो बल और विस्तापन का गुननफल हो गया है एक और उधारन बहुत सहस्ता से हम देखते हैं कि अगर कोई वस्तू स्वतंतरता पूर्वक गुरत्व परभाव में एच उन्चाई से उर्धवादर नीचे की ओर गिरती है ये कोई M दर्वेमान की एक कोई वस्तू है जो प्रत्वी के गुरत्वा करशन के बल के कारण उ to Z हो गया है और ये बल यहां नीले तीर में उर्धवादर नीचे की ओर है अब ये वस्तू इस लाल तीर के भांती जब उर्धवादर नीचे की ओर गती करेगी तो बल और विस्तापन A की दिशा में होगा हमारी M दर्वेमान की वस्तू गुरत्वा करशन के प्रभाव में उर्धवादर नीचे की ओर गती कर रही है गती के दोरान इस नीले तीर के दिशा में उर्धवादर नीचे की ओर गुरत्वा करशन का बल M G लग रहा है और ये वस्तू उस बल के कारण स्वतनत्ता पूर्वक उर्धवादर नीचे की ओर इस लाल तीर से H विस्तापन करती है तो आप देख रहे हैं कि बल और विस्तापन के बीच में जो कोण है वो शुन्य डिग्री है और शुन्य डिग्री का कौस्ट शुन्य डिग्री का मान एक होने के कारण कारिये इस स्थिती में अधिक्तम हो गया है और वो अधिक्तम कारिये बल और विस्थापन का गुननफल बल Mg, विस्थापन H, Mg, H होगा, तो अगर कोई वस्थू H उन्चाई से अगर उपर जाती, तो बाहिय कारक को गुर्तवा कर्शन के विरूद MgH कारिय करना पड़ता, और वो कारिये वस्थू को स्थिती बदलने के कार हमें प्राप्त हो सकता है, जैसे कि उचे बांध में संचित पानी जब नीचे आता है, तो पानी की जो गुर्तवा कर्शन के कारिये से उर्जा आती है, वो गती जुर्जा में बदल कर और एक टरबाइन को यांतरिक गती दे देती है, विसे समझ के द्रस्थी से एक और एक बात अच्छी तरह से समझ लीजिए, कि हमारी यांत्रिक गती में विस्तापन का कारण बल नहीं होता, बलकि तातकाली वेग होता है, और बल का कारिय उस वेग को बदलना होता है, एक उधारन से ये बात अभी समझ में भी आ जाएगी, जब विस्तापन और बल परस पर व विप्रीत हो, कारिय रिनातमग कहलाता है, क्योंकि तिरकोन मिती में बल और विस्तापन जब एकदम विप्रीत होंगे, तो दोनों के बीच में कौन 180 डिग्री हो जाएगा, और 180 डिग्री का कौसाइन मान माइनस एक के बराबर है, और आप देखिए हमारा जो कारिय का सुत लेकिन उसका चिन क्या होगा, माइनस होगा, दो धारन लेते हैं, और चीज़े समझते हैं, पहला धारन यह है कि हम कोई गाडी है, जो चल रही है, और गाडी के चलने की दिशा इस लाल तीर से अभीव्यक्त है, और हमने गाडी को रोकने के लिए ब्रेक लगाने है, जो ब पाकर रुकेगी, एक और उधारन देखिए, हमने किसी वस्तु को किसी भाईय कारक द्वारा कोई प्रारंबिक वेग देकर उर्द्वादर उपर की और टैंक दिया है, और जो शक्ति है जिसने इसे उपर की दिशा में कोई प्रारंबिक वेग दिया है, वो शक्ति हट गई अब शुन्य स्थिती में इसके पास उपर की दिशा में काफी अधिक मान का वेग है। वस्तु का वेग घट रहा था और घट कर शुन्य हो गया अब वही विस्तापन और बल एकी दिशा में हो गए तो धनात्मक कारिया होने लगा और आप पाएंगे कि वस्तु का वेग समय के साथ लगातार बढ़ता चला जाएगा। वस्तु के पास अभी चरम स्तिती पे संचित है और जब ये वापस नीचे गिरती है तो वो ही स्तिती की उर्जा वस्तु को क्या करती है ये मैं मैजंटा लाइन से दिखा रहा हूँ उतने ही मान का उल्टी दिशा में नीचे की और वेग दे देगी। बल और विस्तापन के बीच में कोण ये इस्तिती का एक और उधारन लेते हैं जब बल और विस्तापन परस पर लंबुवत हैं। और ऐसी इस्तिती में बल भी है विस्तापन भी है फिर भी कारिये शुन्य हैं। किसी वस्तू को खीच रहे हैं। तो इस इस्तिती में गुर्टव बल द्वारा कोई कारिये नहीं होगा क्योंकि बल और विस्तापन आप देखिए गुर्टवा करशन का बल है तो उर्द्वादर नीचे की और कारियरत है और हम बल के लंबुवत लाल तीर की दिशा में 36 के अनरूप जब विस्तापन करेंगे तो बल और विस्तापन के बीच में कोण 90 डिग्री होने के कारण कारिये क्या होगा शुन्य हो जाएगा। आप देखें कि बल उर्द्वादर नीचे की तरफ है और जब ये वस्तू 36 के समानतर चलती है तो बल और विस्तापन में कोण 90 डिग्री होने के कारण कारिये नहीं होगा। हम देखते हैं कि जब हम धरातर पर चलते हैं तो कुछ कारिये हमें करना पड़ता है और इस कारिये का कारण घर्शन होता है क्योंकि घर्शन के कारण एक गती के विरुद बल लगने लगता है और उस बल के कारण जब हम गती कर अगर हम किसी कम घर्षन की स्थिति बना लेते हैं, जैसे वस्तु को सिर पर रखकर चलते हैं, तो घर्षन नहीं ओने के कारण हमें कारिय क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा, ये और बहुत प्रचलित उधारण है इसी स्थिति का, जिसमें बलो और विस्तापन परस प पर लंबुवत होते हैं, ये गुर्तवा कर्शन में सूरिय के परी धर्ती का चक्कर लगाना हुआ, या धर्ती के चारूं तरफ हमारे उपग्रह चंद्रमा का चक्कर लगाना हुआ, या चुंबकिय छेतरों में किसी आवेशित कन का लंबुवत चुंबकिय छेतर में गती कर लेता है और ऐसी गतियों को हम वर्तुल गति कहते हैं और इस वर्तुल गति में आप देखिएगा कि यह जो बल है यह केंदर की तरफ लग रहा है और वस्तु ऐसे स्पर्षजाई जब गति करती है तो गति की जो दिशा है या विस्तापन है वो तो तातकालिनवेक डिशा मे होगा और बल उसके लंबुवत है और ऐसी स्थिती में क्या होगा अभी केंद्रिय बल द्वारा गती के दोरान विस्तापन होने के बावजूद भी कोई कारिया नहीं करना होगा हम वर्तुल गती को समझ लेते हैं आप देखिए कि स्थिती एक में मेरा कंड है थोड़ी देर मेरा कंड है वो नई स्थिती पे आ जाएगा आप देखिए कुछ देर बाद उसकी स्थिती ये हो जाएगी एक बार फिर देखेगा कि बल और विस्तापन पुने क्या है एक दूसरे के लंबुवत है और इस पूरी गती के दोरान क्योंकि बल द्वारा कारिया नहीं हुआ तो वस्तू के गती जूर्जा या वेका मान नहीं बदलेगा कि वेक एक सदिश राशी है और लगातार बल लगने के कारण उसकी दिशा में परिवर्तन होगा लेकिन मान में परिवर्तन नहीं होगा तो आप देखेंगे कि वर्तुल गर्ती करता हुआ कन नियत वेक से दिश चैश्य जूर्ज अभी हमारी उर्जाय कई परकार की हो सकती है जैसे यांत्रिक उर्जा जिसे इस्तिति और गति उर्जा कहते हैं। पिश्मा उर्जा, रासाइनिक उर्जा, वैद्यूत उर्जा, गुर्त उर्जा, नाबिकिये उर्जा, जरा समझते हैं कि सब के क्या मतलब हैं, जो यांतरिक गतियों से सम्बंदित और स्थितियों से सम्बंदित उर्जा है, उसे यांतरिक उर्जा कहते हैं, तो ये किसी वी वस्तु की गती या स्तिती के कारण या फिर दोनों के कारण हो सकती है और इनके नाम गती जूर्जा या स्तिती जूर्जा भी है और हमारी आम मशीनों में और गतीयों में इनका बहुत महत्व है इनके बारे में कुछ आगे सांकिक प्रशन करेंगे तो और बातें समझ में आईगी एक और जिसे हम उश्मा उर्जा या हीट एनर्जी कहते हैं हमारी उश्मा है वो विकीरन या रेडियेशन से या फिर पदार्तों में ताप के अंतर के कारण एक जगे से उर्जा को दूसरी जगे ले जाती है और ऐसी उर्जा को जो तापांतर के कारण है या उश्मे विकीरन के कारण है हम उश्मे उर्जा कहते हैं जैसे एक उधारन हो सकता है सूरिय के विकीरन या कोई जलती वी आग अब एक और उर्जा है जिसे हम रसाइनिक उर्जा कहते हैं बहुत सारे जो रसाइनिक पदार्थ हैं वो रसाइनिक क्रियाओं के द्वारा उर्जा का उत्सरजन कर देते हैं जैसे हमारी जो बैटरी है वो विभव पैदा कर सकती है रसाइनिक तरीकों से इसी तरह से अगर कोईला है उसको अगर ऑक्सिजन की उपस्तिती में जलाया जाता है तो जो कार्बन है उसके ऑक्सी करण से उर्जा प्राप्त होती है इसी तरह से हमारी रसोई गैस जो गैस है वो दहन से उर्जा देती है हम जो बोजन खाते हैं वो जेव रसाइनिक क्रियाओं से हमें कार्य करने की उर्जा देता है ये सभी क्रियाओं में जो रसाइनिक अंश है वो उर्जा देते हैं ऐसी उर्जा को हम रसाइनिक उर्जा कहते हैं एक बहुत प्रचलित और सुईदा जनक उर्जा है जिस पे हमारा वर्तमान आधुनिक जीवन बहुत जादा निर्बर है और वो विद्यूत उर्जा है हमें पता है कि विद्यूत जनित्रों द्वारा उत्पन विभुवांतर से परिपतों में धारा प्रवाह करके हम बहुत सारे कारिये विद्यूत उर्जा से करते हैं बहुत सारी विद्धूत युक्तियάं हैं, मोट्रें हैं, पंखें हैं या हमारा जो शीतलन के यंत्र हैं वो सबी विद्धूत युक्तियां हैं, वो विद्धूत उर्जा से ही चलती है प्रत्वी द्रवेमान के कारण वो अपने समीप एक गुर्तवा करशन की शक्ती रखती है और इस शक्ती के कारण वस्तों की स्तिती के कारण उनमें कोई उर्जा होती है जैसे उची स्तिती पे संचित बांद में पानी तो इस तरह की उर्जा को हम गुर्तवे उर्जा भी कहत से हमें उर्जा द्रवेमान को रुपांतरित करके दे सकते हैं ऐसी उर्जा जो द्रवेमान से रुपांतरित होकर प्राप्त हो रही है नाबगी क्रियाओं से उसे हम नाबगी उर्जा कहते हैं एक बहुत महतपून उर्जा की बात करते हैं जिसे हम बोलते हैं गती जूर्जा न्यूटन का एक जड़तू का नियम है जो कहता है कि सहती या दर्विमान वाली वस्तू गती में होने वाले परिवर्तनों का विरोध करती है और अगर कोई वस्तू स्तेर है तो वो स्तेर रहेगी और अगर वो किसी वेग से चल रही है तो वो उसी वेग से चलना चाहेगी और अगर कारिय वस्तू को मिलता है तो वस्तू का वेग बढ़ता है और किया गया कारिय वो वेग के रूप में स्वेम में संचित कर लेती है और किसी वस्तू में इस तरह ऐसे अंते नहीं वह उर्जा जो उसके गती और द्रवेमान के कारण है उसे हम गती जूर्जा कहते हैं और वो किसी वेग V से किसी छण गतिमान है तो उस छण पे उसके गति जूर्जा का मान होगा एक बटा दो M V स्क्वेर या M वस्तू का दर्वेमान है और V वस्तू का वेग है किसी भी वस्तू में गती जूर्जा हमेशा धनात्मक होगी और ये वस्तू के दर्वेमान और वेग पे निर्भर करेगी ये इस बात पे निर्भर नहीं करेगी कि वेग की दिशा कौन सी है हमारी परिक्षाओं में गती जूर्जा ग्यात करने के प्रशना सकते हैं जिसमें हमें वस्तु का दर्वेमान और वेग दिया होगा और गती जूर्जा ग्यात करवाई होगी ऐसा भी हो सकता है कि गती जूर्जा तो दीवी होगी और दर्वेमान या वेग में से एक देकर दूसरा पूछ लेंगे, एक उधारन करते हैं, हमें दिया गया है कि एक बंदूग से गोली डाग कर निकाली गई, और गोली का वेग 500 मीटर परती सेकंड हो गया है, अगर गोली का दर्वेमान 100 ग्राम है, तो उसकी गती जूर जाग में पढ़ा जाता है, तो मेरा दर्वेमान जो मुझे 100 ग्राम दिया हुआ है, उसको मैं किलो ग्राम में बदल दूँगा, हजार का भाग दूँगा, तो ये आ जाएगा दशमलो 1 किलो ग्राम, वेग मुझे MKS यूनिट सिस्टम में मीटर और सेकंड ही काई में दिया हुआ है 500 मीटर पर सेकंड तो इसको मैं सीधे उपयोग में ले लूँगा, अब मेरा गती जूर्चा का सुत्र है, हाफ M V स्कूर, M दर्वेमान है, उसकी जगह मैंने 0.1 किलो ग्राम में मान रख देना है, वेग 500 मीटर पर सेकंड है, तो मैंने वेग का मान रख देना है 500, अब म मैं दो का भाग दूँगा, तो यह आएगी 12500 जूल, अब क्योंकि यह 1000 से बड़ी राशी है, तो हम जब वेग्यानिक उत्तर देते हैं, तो तीन की घातों में जब बड़ी संक्या हो, तो हम जूल को किलो जूल में बदल देंगे, 1000 का भाग देंगे, और यह उत्तर आ दश्मरलो 5 किलो जूल, हमने जाना था कि यह जो हमारी धरती है, उसके दरवेमान के कारण उसके समीप एक गुर्तवा करशन का प्रभाव होता है, और दूसरी वस्तुएं धरती की तरफ आकरशित होती हैं, और इस बल के कारण किसी वस्तुपर एक त्वरन काम करता है, उस जिसका दरवेमान M है, वो अगर प्रत्वी के पास गुर्तवे प्रभाव में है, तो उस पे गुर्तवे त्वरन G के कारण एक बल लगता है, जिसे हम M G कहेंगे, और इसको हम किसी दूसरी भाशा में वस्तु का भार भी कहते हैं, अब इस भार से वो धरती की तरफ आकरश करेंगे, वो कारिय होगा बल और विस्तापन का गुना M G H, हमारे द्वारा किया गया कारिय, वस्तु अपनी स्तिती बदल कर इकठा कर लेगी अपने पास, और वस्तु की स्तिती के कारण उसमें जो ये कारिय इकठा हो गया है, जो वो बाद में हमें वापस दे सकती है, उर्जा को समझने के लिए आंखिक प्रशन करते हैं, हमें एक वस्तु दीवी है, जिसका द्रवेमान है 40 किलोग्राम, और एक मशीन के द्वारा हमें इसे 10 मीटर की उंचाई पर लिजाना है, तो मशीन द्वारा किये गए कारिय की गणना करनी है, अब मुझे पता है कि धर जहां जी गुर्तवे त्वरन है, और हमें गुर्तवे त्वरन का मान इस प्रशन में 9.8 मीटर पर सेकिंड स्क्वार लेना है, कभी हम आंकिक प्रशनों को सहिस्ता और सरलता से करने के लिए जी का मान 10 भी ले लेते हैं, तो आप देखिए कि जब हम इस वस्तु को मशीन के द्वारा उपर की तरफ खींचते हैं, तो हमें बल के विरुद कारिय करना पड़ता है, तो कारिय हो गया बल, जो गुर्तवा करशन लगा रहा है, और मशीन के द्वारा वस्तु को बल के विरुद चलाने में तैकी गई, उचाई, और हमारा सुत्र बन गया, MGH, M की जगे ह सिर्फ संख्या लिखने से आंके एक प्रशन हो जाएगा, बस जो एकाई है, राशी की, वो MKS होनी चाहिए, और अब तैकी गई दूरी, यहां नीले तीर से हम दिखा रहे हैं, वो 10 मीटर है, तो M की जगे 40, G की जगे 9.8 और H की जगे 10 लिखने पर, यह गंडा हो गई 3920, और कारिय की काई है, जूल, अब यह जो मशीन कारिय करेगी, वो उंचाई पर पहुंची वी स्वस्तू के पास, स्तेती जूर्जा के रुक में संगरहीत हो जाएगी, हमें इसी तरह के प्रशनों में कारिय करने में लगा समय देकर, शक्तियों की गणना भी करवा सकते हैं, तो जड़ा समझते हैं कि यह शक्ति क्या है, पर उससे पहले एक और सवाल करते हैं कारिय का, स्प्रिंग की स्तेती जूर्जा की गणना करना थोड़ा अलग है, हम इस पात या कांसे जैसे प्रत्यास पदार की स्प्रिंगें बनाते हैं, जिने संपिडित या खिचाव किया तो स्प्रिंग का प्रत्यास पदार अपनी पूर अवस्ता प्राप्त करने के लिए एक प्रत्यानेयन बल बनाता है, इस प्रत्यानेयन बल का मान दो चीजों पर निर्भर करता है, एक स्प्रिंग का एंठन नियतांक है और दूसरा सामानेस्थिति से संपिडन या है अगर स्प्रिंग के नियतां को मैं के बोलूं तो जो स्प्रिंग को X संपिडित करने पर बल होगा वो हो जाएगा K X और आप देखिए कि जब मैंने पहली बार इसको संपिडित किया है और X का मान कम है तो मुझे बल कम लगाना पड़ेगा संपिडन के मातरा X का मान जैसे जैसे बढ़ेगा ये स्प्रिंग को संपिडित करना और ही जादा बल मांगेगा कारिय तो कर रहे हैं लेकिन बल का मान क्या है परिवर तनशील है जैसे हम सामाने तरीके से बल और विस्तापन का गुणा करके कारिया निकाल रहे थे वो गणना नहीं कर सकेंगे बलकि जब बल बदल रहा है तो हम एक गणित में विदा होती है जिसे अवकलन बोलते हैं ओच विज्ञान और तकनीकी अध्यन में आप गणित के ये दो विदाएं अवकलन और समाकलन पढ़ेंगे तो इस तरह की गणनाओं को बहुत सहस्ता से करना सीख लेंगे ये अल्प जिनकी का एंठन सती रांक है जो मुझे दिया हुआ इस स्थिती में 4 गुणा 10 की गहा 3 और इसकी काई मुझे दीवी है न्यूटन स्काइं प्रथी मीटर और X का मान 0.04 तो ये 2 का 4 में विभाजन 2 दे देगा ये 10 का गात 3 हमने ऐसे की ऐसे उतार ली और ये 2 बार 0.04 स्क्वाइर है तो 2 बार आया है अब पूरा गुणा किया तो ये 3.02 जूल हो गया है जब हम कोई कारिय करते हैं तो कारिय करने में समय भी लगता है एकांक समय में किये गए कारिय को हम शक्ति कहते हैं या हम शक्ति को यूँ परिभाशित कर सकते हैं कि अगर 1 सेकिंड में 1 जूल कारिय हो तो वो कारिय करने वाली शक्ति 1 वाट होगी हमें प्रशनों में कारिय में समय का भाग देकर शक्तियों की गणना करने के सवाल परिक्षा में पूछे जाते हैं ऐसा ही एक प्रशन करते हैं हमें दिया गया है एक 200 kg का द्रवेमान जिसे एक इंजन के द्वारा हमें 50 मीटर की उचाई तक खीचना है अगर ये कारिये 10 सेकिंड समय में करना है तो इंजन की शक्ति की गणना करनी है तो हमने देखा कि अगर गुर्तव तवरन में अगर M द्रवेमान को G गुर्तव तवरन में H उन्चाई पर अगर हम खीचते हैं तो हमारे द्वारा किया गया कारिये W होगा MGH मैं कारिये की गणना करने के लिए M की जगए 200 KG G की जगए यहां प्रश्ण में 10 ले लेता हूं मीटर पर सेकिंड स्क्वार और H की जगए मैंने लिख दिया 50 मीटर और जब मैंने ये गणना की तो ये गणना आ गई 10,000 Z अब कारिये करने की समय दर शक्ती है तो किये के कारिये में कारिये में करने में लगा समय का भाग दे दिया समय मुझे कहा गया है कि 10 सेकिंड में कारिये करना है और कारिये है 10,000 Z का जब मैंने 10 सेकिंड का भाग दिया तो ये 10,000 W आ गई दिया तो इंजन की शक्ति 10 किलोवाट आ गई है कुछ इसी तरह की कारिये उर्जा और शक्ति की गढ़नाएं हमने heating effect of current में भी पढ़ी है जहां हम कारिये को दो तरीके से जूल और कैलोरी दोनों तरीके से पढ़ींगे एक जीवन उपयोगी बात के साथ आज की वीडियो समाप्त करते हैं एक प्रकरती का खुबसूरत नियम है उर्जा सरंक्षन का नियम जो कहता है कि किसी विलगित निकाए में विलगित उसको कहते हैं जिसमें boundary हो जिसके बहार से कोई चीज अंदर नी आएगे और अंदर से को उर्जा सदेव नियत रहती है यानि उर्जा को ने तो उत्पन किया जा सकता है नहीं नस्ट किया जा सकता है केवल उर्जा के स्वरूप को रुपांतरित किया जा सकता है तो जब हम एक उर्जा स्वरूप को किसी उपयोगी दूसरे स्वरूप में रुपांतरित करते हैं तो कोई भी प्रकरम शत प्रतिशत दक्ष नहीं है और उर्जा का कुछ बहाग उश्माहानी या ध्वनी और प्रकाश इत्यादी के रूप में 6 हो जाता है वो छती हो जाती है उर्जा की छती कुछ ऐसा रूप ले लेती है कि वो हमारे लिए उपयोगी नहीं रहता है हलांकि हम जब उर्जा का रुपांतरन करते हैं तो हमारे लिए लाप्रद कोई कारिया और उर्जा की स्तिती बनती है लेकिन कुछ अनुपयोगी 6 भी होता है उर्जा हमारे जीवन का आधार है और उसे सही तरीके से उपयोग में लेना बहुत जरूरी है आधुनिक जगत की बढ़ता बहुत अधिक है इसलिए हमें उर्जा आउशक्ताओं की पूर्ती के समय अधिक्तम दक्षताओं का ध्यान रखना है और अनावशक उर्जा छे को जितना हो सके कम करना है उत्तरी राजस्तान की पंजाब और हर्याना से नस्दीक जिला मुख्यले हनुमानगड से शुरू किये गए श्रीदेवी क्लासे चैनल का उद्देशे है कि विद्यार्थी गनेत विज्ञान और अभियांतरी के विशों में समझदार बने अच्छे तक्नीकी ज्यान और कोशल से बहतरीन रोजगार पाए स्वयम परिवार देश की तरक्की में साहयक बने आप अच पड़ें तरक्की करें हैपी लर्निंग